देखिए यूपी में जिलांबली यां पढ़ता है जहां करीभी में यहां एक रसन पढ़ता है उसके करीभी में यहां पचवागा पढ़ता उसके और आझ यहां स्वाश रहे जना चाहेंगे कि जो यह आपaiahेयर। कि आज ये कार्यक्रम था इससे क्या संद्य देना चाहेंगे अपने लोगों को जागरूप कर रहे हैं कि शमीधान खत्रे में हैं अब लोग का दिकार खत्रे में हैं तो आप देख रहे हैं कि अभी जो है एनर्सी एस यह तुमाम व्योस्ता है हमको दूर करने के लिए जा रह हैं आज हमारे देश में हमारे देश की लोगों को Be हिसके पाणी से इसको इसके देश इसके भेस्ति सासन पर सासन क्याल नहीं है लेकिन दूसरे देश से यह लाजा रहा है कि जो हमारे देश नहीं तो हमारे देश कि आप इसे लोग हैं कि आज भी जो है रहने घर रहे किराय पर रहा है तो कहा जाएगा तो तमाम इस तरह की जो है आग बरी हुई है इसलिए हम अपने समाज में अपने समाज को जगरूप कर रहे हैं कि इसमें जो है अपने दोस्तों पाचानना है हमारे सम्मिधान खत्रा में है जो तो हमारा अधिकार को लूटेगा और सम्मिधान पजदी इसतर करेगा और हमारा हमारे देश में दूसरे को देशान लाएगा तो उसके लिए जो भी लाए रहना हम पीछे नहीं है तेंगे इसके लिए नहीं बढ़ चाहिए जातों चाहिए दरीतम चाहिए बैकवाट हो चाह करना बहुत ज़्यूरी है इस समाज को और हमें भी बहुत अच्छा लगा है कि यहां जो यह कारिकरम हुआ था कारिकरम के अध्यक्ष है तर आपको कैसा लगता है यह कारिकरम कराने में वह बहुत बहुत खाचा है आपको कैसा लगता है यह अच्छा लगा हम हमको नहीं अच्छा नहीं अच्छा नहीं बहुत बहुत धन्यवाद समता वाज टीवी की तरफ से आप लोगो बहुत बहुत भीम चर्चा जागरुकता मंच ग्राम सभा पचहुआ हमारे मुख्य अतिति हैं श्री सुबास राम जी पुर्व प्रत्यासी एमेल सी बलियां जो अब सपा नेता हैं बिसे भारत का संबिधान समाजिक आर्थिक परिवेश और बाबा साहब भीम राव अमबेटकर के बिचार बहुत ही अच्छा लगा शी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद